प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें साथ में वेल आइकन घंटी दबाए ताकि बेरे वीडियो का नोट्फिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के शाथ शेयर करें आज मैं आपको आज के दैनिक पंचान के बारे में बताने जा रहा हूँ आज दिनांक 8 नॉमबर 2020 दिन रविबार रविबार भगवान शुर्य देव का दिन माना गया है आज जिनका भी जन्म दिन है उनको उनके जन्म दिन की धेर सारी शुब कामना है आप सभी भक्तों के उपर भगवान शुर्य देव का क्रिपा सदैव बना रहे। तूला राशी में रहेंगे और चंद्रमा करकराशी में। यह शरद रितु है अयन दक्षनायन रहेगा। नश्चत्र की बात करें तो पुष्च नश्चत्र सुवह आठ बच कर चे आलीस मिनट तक। दिशाशूल की बात करें तो आज रविवार दिन होने के कारण आज के द दिन घर से दलिया और घी खाकर बाहर निकले। इससे पहले पांच कदम पीछे चले फिर अपने गंतव विक्योर आगे बढ़े। आज रविवार का दिन भगवान शुर्यदेव का दिन माना गया है। आज के दिन प्राताकाल अश्नान करके अपने शभी आज के दिन अश्नान करे, सुद्वस्त्र धारन करे और भगवान शुर्यदेव को अर्ग परदान करे। जल में थोड़ा सा लाल चंदन डाले और उसमें सपेद पुष्प डाले और भगवान शुर्यदेव को अर्ग दे। मंत्र ओम एही सुर्यदेव को अर्ग दे। तो इससे भगवान शूरी देव प्रशन हो करके आपको आशिरवाद प्रदान करेंगे भगवान शूरी देव ही ऐसे देव हैं जो धरती पे साक्षात देवता रूप में उपस्तित माने गये हैं भगवान शूरी देव के ही द्वारा समस्त स्तृष्टी में उर्जा का संचार होता है जिससे की जीव और बनश्पति आदी सभी शक्ति और उर्जा प्राप्त करते हैं आई जानते हैं आज के अभीजीत महुर्थ के बारे में शुब महुर्थ की बात करें तो अभीजीत महुर्थ सुभा 11 बजकर 11 मिनट से सुभा 11 बजकर 55 मिनट तक और गुली कालम समय होगा दो पहर दो बचकर 18 मिनट से दो पहर तीन बचकर 41 मिनट तक राहुकाल समय की बात करे तो राहुकाल समय के दोरान कोई भी शुभकारी करना अच्छा नहीं होता है तो राहुकाल का समय होगा दो पहर तीन बचकर 41 मिनट से साम 5 बचकर 3 मिनट तक यह विक्रम शंबत 2017 प्रमादी है और शक्षंबत 1942 सरवरी तो यह जानकारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हो तो हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करे साथ में वेल आइकन घंटी दबाए ताकि मेरे वीडियो का नोटफिकेशन आपके पास सबसे पहले वीडियो को लाइक और अपने वित्रों के साथ शेयर करें सुखी रहें और स्वस्त रहें जय स्रे राधे कृष्ण धन्यवाद